Hi everyone, welcome back to my channel. और मेरे चैनल का नाम है varshabeautycare। आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में आपसे शेयर करने जा रही हूँ green shimmer eye look. इसको आप किसी भी इंडियन वेडिंग के लिए कर सकते हो दोस्तों। तो चलिए फ्रेंड्स देख लेते हैं कि आज का मैंने ये लुक कैसे किया है। यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, मुझे ना अभी काफ़ी टाइम से ना ये चिन पर छोटे छोटे से दाने हो गए हैं ब्लैक कलर के, और इसे कैसे आप हाइड कर सकते हो कंसीलर की हेल्प से या फिर कलर करेक्टर की हेल्प से, मैं ये भी आपको आज के इस वीडियो में बताऊँगी दोस्तों। कि देखिए दोस्तों, यहाँ पर सबसे पहले मैं लगा रही हूँ गुड वाइब्स की ये है फेस मिस्ट, बहुत अच्छी फेस मिस्ट है ये भी। और सभी प्रोडक्ट का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी दोस्तों, तो प्लीज़ आप एक बार चेक ज़रूर कर लीजिएगा। सभी प्रोडक्ट बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस पर आपको मिल जाएंगे। इसके बाद दोस्तों मैं ये गुड वाइब्स की हनी जेल है, ये अपने फेस पर लगा लूँगी। ऑयली स्किन के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी है, क्योंकि वैसे भी समर में मेरी ऑयली स्किन हो जाती है। तो अगर आप मॉइस्चराइज़र नहीं लगाना चाहते हैं या नहीं पसंद है आपको लगाना, तो आप गुड वाइब्स की इस तरीके से जेल लगा लीजिए। आपके पास जो भी जेल अवेलेबल हो वो आप लगा सकते हो, एलोवेरा जेल भी आप लगा सकते हो। इसके बाद दोस्तों मैं यहाँ पर लगा रही हूँ एन वाई बे की फेस प्राइमर है ये। इसके बाद दोस्तों ये आप देख सकते हो हुडा ब्यूटी का प्रो कंसीलर है ये, कलर करेक्टर भी आप इसे बोल सकते हो। आप ऑरेंज कलर का कलर करेक्टर यूज़ करिएगा अगर आपको इस तरीके से ब्लैक स्पॉट है, ब्राउन स्पॉट है, दाने हो गए हैं, तो जहाँ भी मुझे फेस पे पिगमेंटेशन है वहाँ भी मैं इसे लगा लूँगी। और इस तरीके से जहाँ भी हल्के फुल्के डार्क स्पॉट्स हैं वहाँ मैं इसे लगा रही हूँ। काफ़ी अच्छा कलर करेक्टर है दोस्तों, डस्की स्किन वालों के लिए भी बहुत ज़्यादा अच्छा है। मुझे तो काफ़ी टाइम से यही सूट कर रहा है, तो मुझे काफ़ी पसंद भी आया है ये प्रोडक्ट। अब मैं इसे फिंगर की हेल्प से ब्लेंड कर लूँगी अच्छे से। आप चाहें तो ब्रश की हेल्प से कर लीजिए, वैसे फिंगर की हेल्प से ये जल्दी ब्लेंड हो जाता है। इसके बाद दोस्तों मैं यहाँ पर स्पूली की हेल्प से अपने आईब्रोज़ को सेट कर लूँगी। इस तरीके से आईब्रोज़ को सेट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। इसके बाद दोस्तों मैं ये ब्लू हेवन का आईब्रो डिफाइनर है, इसकी हेल्प से मैं अपनी आईब्रोज़ को फिल कर लूँगी। आईब्रो को सेट करने से दोस्तों आपको पता चल जाता है कि आपने आईब्रोज़ को कहाँ कहाँ से फिल करना है। इसके बाद दोस्तों ये है पर्पल की कंसीलर, और इसकी हेल्प से मैं अपनी आईब्रोज़ को डिफ़ाइन कर लूँगी यहाँ पर इस तरीके से, जैसा कि आप देख रहे हो। स्मॉल फ्लैट ब्रश लिया है मैंने। आईब्रोज़ को डिफाइन करते हैं ना दोस्तों तो बहुत खूबसूरत दिखती है आपकी आईज़ भी, आपका आई शेडो भी, एक अलग ही लुक आता है अगर आप इस तरीके से करते हो ना कंसीलर को अप्लाई। इसके बाद दोस्तों मैं लैक्मे लूज़ पाउडर की हेल्प से अपने कंसीलर को सेट कर लूँगी यहाँ पर, ताकि मेरे आई शेडो में कोई भी क्रीज ना बने। इसके बाद दोस्तों मैं यहाँ पर ले रही हूँ ब्यूटी ग्लैंस पैलेट, और इसमें से मैं ये लाइट ग्रीन कलर का शेड लूँगी और अपनी क्रीज लाइन पर लगाते हुए हल्के हल्के हाथों से इसे ब्लेंड कर लूँगी। बहुत ज़्यादा प्रेशर देके ब्लेंड मत कीजिएगा आई शेडो को, और आपने थोड़ा थोड़ा प्रोडक्ट लेकर ही यहाँ पर लगाना है, ब्लेंड करना है। एक साथ ज़्यादा आई शेडो मत लीजिएगा, ख़ासतौर से अगर आप बिगिनर्स हैं तो तो बिल्कुल भी नहीं। बहुत ही थोड़ा थोड़ा अपने क्वांटिटी में प्रोडक्ट लेना है और फिर आपने इसे ब्लेंड करते हुए लगाना है।
ये रियल टेक्निक का ब्लेंडिंग ब्रश है दोस्तों, मुझे तो बहुत पसंद आया ये ब्रश, काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। इसका रिव्यू मैंने किया हुआ है अपने चैनल पे, तो आप एक बार मेरी वीडियो की प्लेलिस्ट को भी चेक कर लीजिएगा दोस्तों। इसके बाद दोस्तों मैं ये Hilary Rhoda का आई शेडो पैलेट है, इसमें से ये लाइट ग्रीन शेड लूँगी और इसे भी इस तरीके से क्रीज लाइन पर लगाते हुए अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। आपके पास जो भी ग्रीन कलर हो वो आप यूज़ कर सकते हो इस तरीके से, किसी भी ब्रांड की हो आई शेडो पैलेट तो वो आप लगा सकते हो। इसके बाद दोस्तों मैं ये स्विस ब्यूटी की जेल आईलाइनर लूँगी और स्मॉल फ्लैट ब्रश की हेल्प से इसे इस तरीके से अपनी आईलिड पर लगा लूँगी और हल्के हाथों से इसे ब्लेंड कर लूँगी। तो ये देखिए दोस्तों मैंने अच्छे से इसे ब्लेंड कर लिया है। और इस तरीके से दोस्तों मैंने पलाडियो के आई शेडो पैलेट से ब्लैक कलर का शेड भी अपने आउटर we पर लगा लिया है और अच्छे से उसे ब्लेंड कर लिया है। सिर्फ आउटर we पर ही मैंने ब्लैक शेड लगाया है दोस्तों, पूरे में नहीं लगाया है। इसके बाद दोस्तों मैं सेम पैलेट से ये लाइट ग्रीन शेड लूँगी, ये शिमर शेड है, शिमर आई शेडो लगा लूँगी यहाँ पर, फिंगर की हेल्प से लगा लूँगी मैं यहाँ पर, आप देख सकते हो। आप चाहें तो ब्रश की हेल्प से भी लगा सकते हो या फिर फिंगर की हेल्प से भी आप लगा सकते हो। फिंगर की हेल्प से भी दोस्तों काफ़ी पिगमेंटेड लगते हैं शेड्स, इस तरीके से शिमर शेड होते हैं जो। और इसके बाद दोस्तों मैं मेबलिन का मस्कारा यहाँ पर लगा लूँगी। और इसके बाद दोस्तों मैंने एन वाई बे की यहाँ पर लाइनर लगाई है, आप देख सकते हो। आप चाहें तो विंग्ड आईलाइनर लगा सकते हो या फिर आप कोई भी लाइनर लगा सकते हो, जैसे भी आपको पसंद हो। इसके बाद दोस्तों मैं फेसेस कैनेडा का काजल लूँगी और यहाँ पर मैं काजल लगा लूँगी। दोस्तों आप इस लुक को किसी भी साड़ी, लहंगे या फिर आप गाउन के साथ भी इस लुक को कर सकते हो दोस्तों। अगर आपके पास भी मेरी तरह ये वाले ग्रीन कलर की ड्रेस है, जैसा कि मैं एंड में आपको फुल लुक दिखाऊंगी दोस्तों। मैंने धोती कुर्ती होती है ना, जो धोती कुर्ता होता है, उस पर मैंने इस लुक को किया है दोस्तों। मेरी ड्रेस ये मेरी मॉम ने मुझे दी है। और काजल के ही ठीक नीचे दोस्तों मैं सेम ग्रीन शेड जो मैंने क्रीज लाइन पर लगाया था वो मैं लोअर लैश लाइन पर भी इस तरीके से लगा लूँगी। बिल्कुल काजल के साथ साथ लगाना है, हल्के हाथों से ब्लेंड करना है। इसके बाद दोस्तों मैं आज दो फाउंडेशन को मिक्स कर कर यहाँ पर लगाने वाली हूँ। ये है लैक्मे एब्सोल्यूट मूस फाउंडेशन और इसके बाद दूसरा है सुनीसा फाउंडेशन। क्योंकि दोस्तों जो सुनीसा फाउंडेशन है वो मेरे कॉम्प्लेक्शन के हिसाब से नहीं है, मेरे शेड के हिसाब से नहीं है, तो मैं इस तरीके से दो शेड मिक्स कर कर लगा लूँगी। अगर आप भी मेरी तरह डस्की स्किन वाले हैं तो आप दोनों शेड को मिक्स कर कर भी लगा सकते हो इस तरीके से। और ये देखिए इसके साथ जो मशरूम ब्यूटी ब्लेंडर मिला था उसी से ही मैं इसे ब्लेंड कर लूँगी। डैप टैप करते हुए आपने ब्लेंड करना है और अच्छे से इसे स्क्वीज़ कर लीजिएगा, पानी बिल्कुल नहीं होना चाहिए इसमें ब्यूटी ब्लेंडर में आपके। तो ये देखिए आपने ब्लेंडिंग में बहुत अच्छे से टाइम देना है दोस्तों, बहुत जल्दबाजी मत कीजिएगा, क्योंकि फाउंडेशन हो या आई शेडो हो अच्छे से ब्लेंडिंग में टाइम देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, तभी आपका जो बेस है वो फ्लॉलेस दिखता है और खूबसूरत दिखता है, पैची नहीं दिखता है। और कान जो होते हैं ना दोस्तों, हमारे जो ईयर होते हैं, इन्हें बिल्कुल मत भूलिएगा, इन पर भी हल्के हाथों से फाउंडेशन अप्लाई कर लीजिएगा, वरना आपके कान जो है ना वो अलग चमकते हैं, वो अजीब दिखते हैं आपके कान। तो इस तरीके से अपने गर्दन पे भी अप्लाई कर लेना है और अपने ईयर वगैरह पर भी अच्छे से अप्लाई कर लीजिए।
कुछ लोग काफ़ी बार जल्दबाजी में सिर्फ फेस फेस को फाउंडेशन लगा लेते हैं फेस पर और गर्दन पे भूल जाते हैं, तो ऐसी गलती नहीं करनी है। आप इसे एक तरह से waterproof makeup भी बोल सकते हो दोस्तों, क्योंकि ये मेकअप मेरा काफ़ी देर तक टिका रहा था, काफ़ी लॉन्ग लास्टिंग मेकअप है और ये फाउंडेशन भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है दोस्तों। दोनों फाउंडेशन के रिव्यू मैंने अपने चैनल पर शेयर किए हुए हैं, तो प्लीज़ आप एक बार मेरी वीडियो की प्लेलिस्ट को चेक ज़रूर कर लीजिएगा। इसके बाद दोस्तों मैं यहाँ पर लैक्मे लूज़ पाउडर की हेल्प से अपने फाउंडेशन को सेट कर लूँगी यहाँ पर। इसके बाद दोस्तों मैं स्विस ब्यूटी की मेकअप फिक्सर से अपने मेकअप को सेट कर लूँगी, यहाँ पर अच्छे से फिक्स कर लूँगी। नेक्स्ट में दोस्तों ये शिवाना ब्लश पैलेट है और इसमें जो कंटूर शेड है इस तरीके से मैं कंटूरिंग कर रही हूँ। आज मैंने दोस्तों कंटूरिंग कुछ अलग तरीके से की है। अगर आपके पास ब्रश नहीं है ना कंटूरिंग के लिए, तो आप इस तरीके से ब्यूटी ब्लेंडर को ही थोड़ा सा इस तरीके से फोल्ड कर लीजिए और इस तरीके से भी आप अपने फेस को कंटूर कर सकते हो। आप चाहें तो ब्रश की हेल्प से भी कंटूरिंग कर सकते हो और इस तरीके से ब्यूटी ब्लेंडर से भी काफ़ी अच्छी कंटूरिंग हो गई थी भाई मेरी तो। इसके बाद दोस्तों मैं सेम पैलेट से ब्लश अप्लाई कर लूँगी ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से। ये ब्लश पैलेट मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया दोस्तों, इसका रिव्यू भी मैंने चैनल पर शेयर किया हुआ है, क्योंकि काफ़ी नेचुरल सा ब्लश है। मुझे इसका जो शेड है ना दोस्तों वो बहुत अच्छा लगता है, इसका कलर बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, डस्की स्किन टोन के हिसाब से तो परफेक्ट है। इसके बाद मैं सेम पैलेट से हाईलाइटर लगा लूँगी यहाँ पर रियल टेक्निक के ब्रश की हेल्प से। ये काफ़ी फ्लफ़ी ब्रश है, आप देख सकते हो, स्मॉल फ्लफ़ी ब्रश है आप बोल सकते हो इसे। हाईलाइटर बहुत अच्छे से अप्लाई हो जाता है इसकी हेल्प से। तो दोस्तों अगर आपने साउथ की किसी वेडिंग में जाना है या किसी रिलेटिव की शादी है या आपके घर में शादी है, तो आप इस लुक को इस तरीके से कर सकते हो दोस्तों। एंड मैंने गजरा भी अलग स्टाइल से लगाया है, तो आप भी इस तरीके से ट्राई कर सकते हो। इसके बाद दोस्तों मैंने यहाँ पर लिप लाइनर लगाया है। नेक्स्ट मैं यहाँ पर Maybelline super stay matte ink की लिपस्टिक लगा लूँगी यहाँ पर, आप देख सकते हो बहुत ही ब्यूटीफुल सा शेड है। क्योंकि मेरा जो आई मेकअप है थोड़ा सा हैवी आज मैंने रखा है, इसलिए लाइट पिंक शेड या फिर न्यूड शेड भी आप लगा सकते हो, जो भी आपको शेड पसंद हो लिपस्टिक आप अपने हिसाब से भी लगा सकते हो। दोस्तों यहाँ पर मैं अब अपनी ब्रेड बना लूँगी। यहाँ पर चोटी बनाई है मैंने इस तरीके से। अगर आपको चोटी पसंद है, जैसे कि अभी समर चल रही है तो खुले बालों में गर्मी लगती है ना, तो आप इस तरीके से चोटी भी बना सकते हो। ये देखिए अब मैं यहाँ पर गजरा लगा लूँगी। तो ये देखिए मैंने गजरा भी लगा लिया है दोस्तों। सो ये है मेरा फाइनल लुक दोस्तों, आशा करती हूँ आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो प्लीज़ फ्रेंड मेरी इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताना दोस्तों कि आपको मेरा ये आज का मेकअप लुक कैसा लगा। और दोस्तों आप मुझे फॉलो कर सकते हो फेसबुक, इंस्टाग्राम, एम एक्स टकाटक पर भी। और दोस्तों मैं आपसे मिलती हूँ और भी हेल्पफुल वीडियोस के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, love you all.